एक्सेस हो रहे हैं और कैसे हमारे पेजेस के ऊपर हमने क्या लगा दिया, सिक्योरिटी का फीचर ऐड कर दिया। अब इसी के अंदर ना एक छोटा सा फीचर और भी होता है। अगर आप कभी भी कहाँ जाते हैं, सिक्योरिटी के अंदर आते हैं, तो ये जो आपको चेक बॉक्स दिख रहा है, तो याद रहे मैंने यहाँ पर एक नया क्या बनाया, चेक बॉक्स बनाया रिमेम्बर मी करके। तो ये वाला जो ऑप्शन है ये क्या करता है, अगर मैं रिमेम्बर मी पे क्लिक कर देती हूँ तो ये क्या करेगा, जब तक मैं प्रॉपर लॉग आउट नहीं करूंगी तब तक मेरा आईडी पासवर्ड रिमेम्बर रखेगा और मुझसे दोबारा से इसको लॉग इन करने के लिए नहीं करेगा जब तक मेरे पास इसकी रिमेम्बर मी की ऑप्शन है। हाँ, अगर आप लॉग आउट कर देते हो तो भाई फिर आपका रिमेम्बर मी काम नहीं करेगा। तो अगर मुझे ये रिमेम्बर मी वाला ऑप्शन भी अपना सेट करवाना है तो इसके लिए क्या-क्या चीजें करनी है वो ध्यान में रखनी है। तो एक बार हम क्या करते हैं, इसके इस वाले ऑप्शन पे आ जाते हैं। तो हम यहाँ पे रिमेम्बर मी वाला ऑप्शन देखेंगे। इसके लिए पहला काम आपको क्या करना है, क्रिएट करना होगा a check box in login page. Okay, अच्छा देखो, अगर आप लोग रिमेम्बर मी वाले ऑप्शन पे आ रहे हो तो मेक श्योर आपको एक काम करना है, set the name of user, मतलब जो आपका इनपुट टाइप क्या है, टेक्स्ट है, और आप अगर यहाँ पर उसका जो नेम है वो क्या रखते हो, कुछ भी रखते हो ना, you name, user name, कुछ भी रख देते हो, तो ये यहाँ पर यूजर नेम ही हो, क्योंकि बाय डिफॉल्ट ये इसे यूजर नेम के नाम से ही लेता है। तो जब आप लोग चेकबॉक्स बनाओगे तो आप ये दो चीजों का तो बहुत ध्यान रखोगे। दूसरी चीज, आपको जो यहाँ पर पासवर्ड की फील्ड बनानी है उसका नाम पासवर्ड ही रखना। अगर पासवर्ड नहीं रखोगे तो फिर रिमेम्बर भी ढंग से काम नहीं करेगा, ठीक है। तो ये थोड़ा टाइपो है इसके अंदर, इसका ध्यान में रखना है, नहीं तो ढूंढते रह जाओगे, एरर नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, इसका इनपुट टाइप पासवर्ड है तो नेम भी पासवर्ड ही रखना है आपको। ऊपर वाला टेक्स्ट में यूजर है तो यूजर नेम, तो ये चीज ध्यान में रखनी है। और इसके बाद आप एक चेक बॉक्स ऐड कर दोगे। ओके, तो पहला जो चेंज करना है वो ये करना है। दूसरा आपको क्या करना है, in web security config file add following code.
तो आपको वेब सिक्योरिटी कॉन्फ़िग में क्या करना है, एक कोड ऐड करना है। क्या कोड ऐड करना है, जब आप लोग लॉगिन पेज वगैरह सब बना लेते हो तो रिमेम्बर मी का एक ऑप्शन आएगा। ये जितनी भी चीजें आपको दिख रही है ना, ये सारी की सारी चीजें हम किसके लिए कर रहे हैं, रिमेम्बर मी वैल्यू के लिए। तो ये जो कोड आपको दिख रहा है, पहला आपको क्या करना है, डॉट के बाद रिमेम्बर मी लगाना है, दूसरा उसकी की लगानी है। तो ये की क्या होता है ना, ये इसका एक यूनिक नेम होता है, तो आप इसको कुछ भी ले सकते हो अपने आप से, ठीक है। तो ये फिक्स नहीं है कि यही लिखना है, कुछ भी ले सकते हो। तो रेम एम हाइफन मी हाइफन की मैंने यहाँ पर रखा है। अब इसका रिमेम्बर का एक पैरामीटर आएगा, ओके। अब रिमेम्बर मी पैरामीटर क्या है, ये क्या है, it is the name of the field in form, या फिर कह लो H T M L form. तो जो भी नाम आपका फील्ड का होगा ऊपर, मतलब अगर देखो जैसे मैंने ऊपर अगर यहाँ पर क्या लिया, सेकंड, जैसे कि आप लोग लोगे इनपुट टाइप चेक बॉक्स, ठीक है। तो नेम में मैंने यहाँ पर जो भी नाम लिया होगा वही नाम मुझे यहाँ पे देना है पैरामीटर में, ओके। तो ये ध्यान में रखना है। दूसरी चीज, क्योंकि हम रिमेम्बर मी का ऑप्शन लगा रहे हैं, तो हमारा जब रिमेम्बर मी ऑप्शन आएगा तो एक नई कुकी बन जाएगी हमारे वेब ब्राउजर की मेमोरी में, और इसी कुकी का नाम आप यहाँ पर दोगे तो ये मेरी कुकी का नाम हो जाएगा रिमेम्बर मी लॉगिन। अब ये जो कुकी क्रिएट हो रही है ये कब तक वैलिड रहनी चाहिए, तो इसकी वैलिडिटी के लिए हमने यहाँ पर dot token validity in seconds लगाया है। अगर मैं हंड्रेड सेकेंड्स कह रही हूँ तो मतलब डेढ़ मिनट के लिए, मतलब one minute and forty seconds के लिए मेरी ये कुकी अलाइव रहेगी, even if the browser does close. अगर आप ब्राउजर क्लोज भी कर दोगे तो भी कुकी रहेगी और रिमेम्बर मी का ऑप्शन काम करता रहेगा, ठीक है। तो ये चीज अभी यहाँ पर रहेगी। तो आप यहाँ पर जितना टाइम दोगे उतने टाइम के लिए ये कुकी क्रिएट होगी। इसके बाद अगली चीज जो है, आपको यहाँ पर यूजर डिटेल सर्विस नाम का एक ऑप्शन और लगाना है। और ये जो आप देख रहे हो ना बीच में एम एम, ये क्या है, ये ऑब्जेक्ट है ऑफ यूजर डिटेल सर्विस, या फिर इसको आप लिख सकते हो जो हमने यूज किया था इन मेमोरी, ठीक है। तो हमने एक बार आपको मैं दिखा देती हूँ कहाँ पे है ये, इसीलिए मैंने ये वाला ऑब्जेक्ट ऊपर बनाया था।
तो in memory user detail service, ठीक है। या तो आप इसका ऑब्जेक्ट बनाओगे या आप इसका ऑब्जेक्ट बनाओगे। तो या तो यूजर डिटेल सर्विस का, अगर आप इसे यूज कर रहे हो तो इन में in memory user detail service का। तो ये जो ऑब्जेक्ट है वो आपको यहाँ पे देना है, इसीलिए मैंने ये ऑब्जेक्ट ऊपर बनाया था ताकि जब ये इस मेथड में इनिशियलाइज तो हो ही रहा है ना, तो इसके अंदर तो वैल्यू आई जाएगी, नल नहीं रहेगा, तो आप इसको यहाँ पे यूज कर सकते हो। तो ये पूरा का पूरा जो पार्ट है रिमेम्बर मी का, ये मैंने यहाँ लगा दिया। एंड फिर बाकी तो वही प्रोसेस चल रहा है, एंड लॉग आउट और लॉग आउट का रिक्वेस्ट मैचर, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा रिमेम्बर मी वाला ऑप्शन भी काम कर जाएगा। तो बस इतना काम करना है, एक चेकबॉक्स बनाना है, दूसरा यूजर आईडी और यूजर नेम का नाम भाई यूजर नेम और पासवर्ड ही होना चाहिए, उसके अलावा फिर कुछ और मत रखना, क्योंकि जब ये रिमेम्बर मी चलाएगा तो ये एक्चुअल नेम ये वाला ही ढूंढेगा, पासवर्ड और यूजर नेम के लिए यूजर नेम ढूंढेगा। ओके, तो अगर मान लो अब मैं एक बार दोबारा से प्रोजेक्ट को रन करती हूँ, इस बार हम इसको रिमेम्बर मी से करेंगे। तो देखते हैं, जैसे मैंने एडमिन पेज पे लिया, यहाँ आए, यहाँ मैंने लिया ए बी सी डी, यहाँ लिया पासवर्ड इसका वन टू थ्री फोर। अगर मैं रिमेम्बर मी के चेकबॉक्स पे क्लिक करती हूँ और इसको लॉग इन कराती हूँ तो ये यहाँ पर आ गया, welcome to admin page, welcome ABCD and log out. अब जब तक मैं लॉग आउट नहीं करूंगी मेरी कुकी जो है वो ब्राउजर की मेमोरी में रहेगी। तो इसकी सेटिंग्स में चलते हैं और एक बार चेक करते हैं कहाँ पे जाके, कुकीज एंड साइट परमिशंस में, मैनेज एंड डिलीट कुकीज में आ जाओ, see all cookies and site data, यहाँ आते हैं तो लोकल होस्ट दिखा रहा है, लोकल होस्ट में दो कुकीज दिखा रहा है, एक तो जे सेशन आईडी जो बाय डिफॉल्ट क्रिएट होती है, दूसरी रिमेम्बर लॉगिन वाली कुकी जो अभी हमने बनाई थी। ओके, क्योंकि जैसे ही लॉगिन हुआ ये वाली कुकी मेमोरी में आ गई, और अभी इसको इसका टाइम भी दिखा रहा है कि ये 459 पे बनी है और ये फाइव बजकर वन मिनट तक वैलिड रहेगी। अच्छा, अब एक काम करते हैं, यहाँ पर मैं ना ये वाला जो आपका पार्ट आ रहा है ना इसे कॉपी कर लेती हूँ दो मिनट एडमिन वाले को, और इस ब्राउजर को क्लोज कर देती हूँ। अब मैंने देखो ब्राउजर क्लोज कर दिया, अगर मैं अब ब्राउजर को दोबारा ओपन करती हूँ और यहाँ पे फिर से वही यूआरएल देती हूँ एडमिन वाला, पेस्ट करते हैं तो भी देखो इसने दोबारा से ऑथेंटिकेट नहीं किया, मतलब आईडी पासवर्ड नहीं मांगा। क्यों नहीं मांगा? क्योंकि अभी तक इसके पास वो कुकी बनी हुई है मेमोरी में जो अभी हमने बनाई थी। ब्राउजर क्लोज करने से भी वो कुकी नहीं गई, क्योंकि जब तक उसका टाइम डिलीट टाइम नहीं होगा खत्म तब तक वो कुकी मेमोरी में रहेगी रहेगी। ओके, हाँ, अगर आपने लॉग आउट कर दिया तो वो कुकी ऑटोमेटिकली डिस्ट्रॉय हो जाएगी, फिर ये आईडी पासवर्ड को रिमेम्बर नहीं रहेगा। यही सेम चीज यूजर नेम में भी आएगी, मतलब जो आपका यूजर वाला यूजर है उसके अंदर भी आएगी। इतना समझ में आ रहा है? अच्छा देखो, अगर आप लोग इनमें काम करवा रहे हो ना तो एक चीज आपको और निकालनी पड़ेगी। यहाँ पे हमने एनेबल वेब सिक्योरिटी और कंपोनेंट स्कैन तो लगा ही रखा था। यहाँ पे आप लोग एक और चीज करोगे, एनेबल ग्लोबल मेथड सिक्योरिटी में प्री पोस्ट एनेबल्ड करना है ट्रू। लेकिन ये वैल्यू रिमेंबर मी के लिए नहीं आ रहा है, ये एक तीसरे ऑप्शन के लिए आ रहा है। अगर मैं इसको कंट्रोलर से दिखाती हूँ, देखो मैंने कंट्रोलर में आके ना इसके अंदर हमने ये जो आपको ऑप्शन दिखेगी लास्ट में, जो ये लास्ट कंट्रोलर दिख रहा है, ये है मेथड लेवल सिक्योरिटी। मतलब अभी हम क्या कर रहे थे, अलग से क्लास लेवल कर रहे थे, हम ऑब्जेक्ट लेवल सिक्योरिटी लगा रहे थे क्योंकि वो ऑब्जेक्ट के ऊपर काम कर रही थी। लेकिन यहाँ पे मैंने मेथड लेवल सिक्योरिटी भी लगाई है। अब देखो जो मैंने यहाँ पर मेथड लेवल सिक्योरिटी लगाई तो ऐसे में इसकी कॉन्फ़िगरेशन आपको वेब सिक्योरिटी कॉन्फ़िग में नहीं मिलेगी। यहाँ पे आपको पूरा प्रोग्राम वैसे का वैसे ही दिख रहा है जैसे अभी हमने रखा था ना, बस यहाँ पे एक छोटा सा चेंज आया, यहाँ पर ये लाइन आ गई। अगर आप लोग मेथड लेवल सिक्योरिटी लगाना चाहते हो तो ये वाला एनोटेशन वेब सिक्योरिटी कॉन्फ़िग में लगाना है। यहाँ पे क्या आएगा, एनेबल ग्लोबल मेथड सिक्योरिटी और प्री पोस्ट एनेबल को ट्रू करना हो। और उसके बाद कंट्रोलर में जाके आपने क्या किया, इस मेथड पे सिक्योरिटी लगा दी, मतलब जिस मेथड, ये वाला मेथड जिस भी पेज को एक्सेस करवा रहा है, जैसे कि ये एडमिन स्पेशल को करवा रहा है, ओके, तो अगर इस पेज को एक्सेस कर रहे हैं तो इस पे जो सिक्योरिटी है वो हमने ऑब्जेक्ट लेवल पे ना लगा के मेथड लेवल पे लगा दी। बाकी चीजें इसमें देखते हैं, रिक्वेस्ट मैपिंग आ रहा है, वही एडमिन स्पेशल रिस्पॉन्स बॉडी लगा दिया, ठीक है। एंड यहाँ पे एक एनोटेशन एक्स्ट्रा लगी है प्री ऑथोराइज, जिसमें हमने डिफाइन किया है कि इस वाले पेज को कौन एक्सेस कर सकता है, जिसका रोल एडमिन है। ओके, मतलब इसको यूजर एक्सेस नहीं कर सकता। अगर कोई नॉर्मल यूजर इसको एक्सेस करने की कोशिश करेगा तो ये उसको यूजर को एक्सेस नहीं करने देगा। तो यहाँ पे अगर आप लोग आते हो और इसमें आते हो प्री ऑथराइज में, तो आपको क्या लिखना है, हैज रोल, फिर ब्रैकेट्स के अंदर सिंगल कोट्स डालकर आप रोल, रोल अंडरस्कोर एडमिन लिखोगे। बाकी मेथड वैसा का वैसे ही है, एक मेथड हमने बना रखा है जिसमें हम एडमिन स्पेशल पेज का लिंक क्लियर यहाँ पे क्या कर रहे हैं, रिटर्न कर रहे हैं।
तो ये आपकी मेथड लेवल सिक्योरिटी है। तो सिर्फ दो जगह चेंज आएँगे, एक तो कंट्रोलर में कंट्रोलर बनेगा इसका, और दूसरी चीज क्या होगा, आपकी जो वेब सिक्योरिटी कॉन्फ़िग है इसके अंदर ये एनोटेशन लगेगी। हाँ, इसके अलावा एक चीज और की है मैंने इंडेक्स डॉट जेएसपी में एक नया हाइपरलिंक क्रिएट कर दिया एडमिन स्पेशल के लिए, ठीक है। अब देखो मैं ना इस प्रोजेक्ट को एक बार क्लोज करके दोबारा से ओपन कर रही हूँ। अब हम इस एडमिन स्पेशल को एक्सेस करने की ट्राई करते हैं। अब देखो इसको कौन एक्सेस कर सकता है, सिर्फ एडमिन कर सकता है। If but if I give the ID and password of the user, what will happen then? Check करेंगे इसको भी। तो ये देखो यहाँ पे मैंने तीसरा लिंक दे रखा है स्पेशल पेज के नाम से। अब मैं यहाँ पर पहले ना आईडी पासवर्ड जो दे रही हूँ वो कौन सा वाला दे रही हूँ, यूजर वाला। देखो अब मैंने लॉगिन जैसे ही किया इसने एरर दिखा दिया, फॉरबिडन। फॉरबिडन का मतलब भाई ये वाले पेज की एक्सेस मुझे नहीं है, मैं एक गलत पेज एक्सेस कर रही हूँ जिसकी एक्सेस मेरे पास नहीं है, ये पेज सिर्फ एडमिन ही एक्सेस कर सकता है। अच्छा देखो अगर मैं यहाँ पे बैक करके एडमिन का आईडी और पासवर्ड देती हूँ तो मैं क्या कर पा रही हूँ, इस स्पेशल पेज को एक्सेस कर पा रही हूँ। देखिए यहाँ लिखा हुआ आ गया एडमिन स्पेशल, मतलब ये वाला जेएसपी पेज आ गया एडमिन स्पेशल वाला। तो इस वे में हम क्या कर पाएँगे, एडमिन स्पेशल पेज को एक्सेस कर पाएँगे। इतना समझ में आ रहा है सबको कैसे वर्क कर रहा है यहाँ पर? तो अगर आपको मेथड लेवल पे सिक्योरिटी लगाना हो तो आप ऐसे लगाओगे, ठीक है। और अगर आपको क्या करना है, आपको क्लास लेवल पे सिक्योरिटी लगाना है तो आप अलग से ये क्लास बनाओगे वेब सिक्योरिटी कॉन्फ़िग, और फिर इसके अंदर आप इस तरह से पहले तो इसके अंदर एक यूजर डिटेल सर्विस का ऑब्जेक्ट बना के यहाँ पर रिटर्न करवाना होगा, एंड दूसरा यहाँ पे हमें कॉन्फ़िगर में जाकर अपनी रिक्वेस्ट के अकॉर्डिंग काम कराना होगा। एंट मैचर्स क्या करता है, ये डिफाइन करता है उन यूआरएल्स को जिसके ऊपर हमें सिक्योरिटी लगानी है, परमिशन देनी है या ऑथेंटिकेट करना है, वो हम यहाँ बताएँगे। एंड क्या करना है, अगर मुझे कस्टमाइज पेज चाहिए तो फॉर्म लॉगिन, अगर मैं यहाँ पे लॉगिन का यूआरएल ना दूँ तो ये इनबिल्ट पेज को एक्सेस करवा देगा। उसके बाद रिमेंबर मी का ऑप्शन, ताकि हम क्या कर सके, आईडी पासवर्ड को रिमेंबर करवा सके और एक कुकी क्रिएट करा सके, और फिर लॉग आउट का ऑप्शन लॉग आउट कराने के लिए, ठीक है। तो ये हमारा सारा कुछ क्या था, सिक्योरिटी का पार्ट था जो भी हमने यहाँ पे कंप्लीट किया। किसी को कुछ पूछना इसमें, एनीवन?
मैम एडमिन के लिए तो ऑलरेडी हमने बना रखा, तो एडमिन स्पेशल का अलग से क्यों बनाया था?
हाँ जी, एडमिन के लिए।
एडमिन के लिए तो ऑलरेडी हमने एक यूजर वाला बनाया था और एक एडमिन की सिक्योरिटी के लिए बनाया था, तो एडमिन का मतलब अलग से बना-
देखो मैंने दो यूजर बनाया था ना, एक एडमिन पेज बनाया था और एक यूजर पेज बनाया था, राइट।
हम्म, हाँ जी।
तो एक तरह से यहाँ पर मैंने दोनों के लिए ऑप्शन का यूज किया हुआ है।
हाँ।
ओके, दोनों को ही मैंने क्या कर दिया, ऑथेंटिकेटेड कर दिया।
एडमिन। जी।
एक बार क्वेश्चन रिपीट करोगे?
मैम मैं ये बोल रहा था कि जैसे यूजर के लिए अलग से बनाया था, एडमिन के लिए अलग से अ, मतलब बनाया था, फिर एडमिन एक स्पेशल का अलग से बनाया था, तो इसका केवल जो मेथड वाला अ, वो था उसको यूज करने के लिए बनाया था या फिर उसका अलग से बनाने का क्या मतलब पर्पस था?
देखो एडमिन स्पेशल वाला मैंने आपको बनाकर जो पेज दिया है वो किसके लिए दिया है, मेथड लेवल सिक्योरिटी दिखाने के लिए।
हम्म। हाँ, मेथड लेवल के लिए, ठीक है।
ये आपको मेथड लेवल सिक्योरिटी दिखाने के लिए बनाया, जिसमें आप देख सकते हो कि मैंने रोल एडमिन दिया है और एडमिन स्पेशल को रिटर्न करा है।
ठीक।
तो एडमिन स्पेशल डॉट जेएसपी ये वाला पेज है जो एक्सेस हो जाएगा।
हम्म।
ठीक है।
तो सेम तो मैम एडमिन के थ्रू भी हो रहा है ना, जो एडमिन के एक अलग से बनाया था एडमिन मतलब।
हाँ देखो इस वाले पेज को एक्सेस करने के लिए रोल जो है वो एडमिन ही होना चाहिए।
हम्म,
ओके, बस फर्क इतना है।
हाँ।
देखो दोनों के मेथड को, मतलब एडमिन वाले को भी और इस एडमिन स्पेशल वाले को भी एडमिन ही एक्सेस करेगा।
स्पेशल।
फर्क इतना है कि अगर मेरे को क्लास लेवल सिक्योरिटी लगानी है तो भाई यहाँ पे हमें आके कॉन्फ़िगरेशन करनी है, ठीक है।
हम्म।
और अगर उसके लिए फिर मुझे यहाँ पर इसका मेथड मतलब यूजर भी डिफाइन करना पड़ेगा आईडी पासवर्ड के साथ में, और यहाँ पे नीचे मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे कॉन्फ़िगर भी करना पड़ेगा।
ओके। हम्म।
लेकिन अगर मान लो मुझे ये कॉन्फ़िगरेशन नहीं करनी एडमिन के लिए, मेरे पास एक ही मेथड हो जिसको मैं एक्सेस कर रही हूँ, तो मैंने यहाँ पर क्या किया, सिर्फ यूजर के लिए डिफाइन किया और बाकी सबको छोड़ दिया, और उसके बाद जाके कंट्रोलर में मैंने एक एडमिन स्पेशल करके बना दिया जिसमें मैंने मेथड लेवल सिक्योरिटी लगा दी।
हम्म,
क्योंकि अगर आप यहाँ पे लगा रहे हो सिक्योरिटी मेथड लेवल पे, तो फिर आपको वेब सिक्योरिटी कॉन्फ़िग में एडमिन स्पेशल के लिए कुछ भी कॉन्फ़िगर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
हाँ।
अब आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे एडमिन स्पेशल की कोई कॉन्फ़िगरेशन नहीं करी।
हाँ।
ओके,
ओके।
ठीक है। तो यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन कब करनी है, जब हम मेथड लेवल सिक्योरिटी नहीं लगा रहे। अगर मेथड लेवल लगा रहे हैं तो वहां पर जहां पर भी मेथड बनाया है यहाँ पर ही हमें सिक्योरिटी के ऑप्शन को लगाना पड़ेगा। क्लियर है यहाँ तक?
Okay ma'am.
Okay, चलिए तो अभी हम यहाँ पर क्या करते हैं, एक और ऑप्शन हमारा जो रह रहा है microservices, इसको एक बार हम देखेंगे। तो इस वाले प्रोजेक्ट को मैं अभी क्लोज कर रही हूँ।
ठीक है, तो इस वाले के अंदर हमारा जो सारा काम तो कंप्लीट हो चुका है। अब इसके बाद मैं आप लोगों को यहाँ पर जो नया टॉपिक बता रही हूँ, microservices, इसको एक्सेस कैसे कराना है, इसके अंदर काम कैसे कराना है, वो देखेंगे। तो सबसे पहले let me just open the notes for microservices. One second. लगता है आज यार कोई नोट्स नहीं दिखाने वाला। ओके, चलिए एक काम करते हैं, नोट्स अभी I think इसमें नहीं होंगे, दूसरे पेज वह दूसरे सिस्टम में होंगे। तो यहाँ पे एक बार हम लोग क्या करते हैं, microservices को समझ लेते हैं पहले तो, कि microservices होता क्या है और कैसे काम करेगा। अगर आप लोग कभी भी microservices की बात कर रहे हो, microservices करने के बाद आप लोगों को क्या करना है, इन सबको आपस में ज्वाइन करा देना। तो अगर आप लोग कभी भी microservices के ऊपर काम कर रहे हो, ठीक है, तो ऐसे केसेस में सिंपल से एग्जाम्पल ले सकते हो। Let's suppose हमने, मतलब जो रियल टाइम एग्जाम्पल है ना इसका, हम वही ले लेते हैं। तो इसका एक रियल टाइम एग्जाम्पल क्या है कि अगर आप लोगों ने अमेज़न का नाम सुना हो, सो अमेज़न जो है इसने क्या किया था, microservices को यूज किया था फर्स्ट ऑफ ऑल। इसका ना एक स्टोरी भी है, मैं एक बार आपको चेकआउट कराती हूँ, दिखा देती हूँ।
या फिर आप इसका इस तरह से भी लिख सकते हो, microservices example in Java करके। यहाँ पे इसका ना देखिए, ये ड्रीम फैक्ट्री की वेबसाइट पे आपको बहुत अच्छा है कि इसका इंट्रोडक्शन मिलेगा, मतलब एक एग्जाम्पल मिलेगा कि microservices आया कैसे था। तो यहाँ पर ना आप लोगों को मैं एक ऑप्शन दिखाती हूँ, देखो। तो बेसिकली microservices क्या है, microservices को अगर आपको समझना है तो यहाँ से भी देख सकते हो। Quoting James Lewis and Martin Fowler, who played a key role in promoting microservices as an architectural style. तो ये क्या है, आर्किटेक्चरल स्टाइल है। बेसिकली ये क्या करता है, ये आपको मल्टीपल, मतलब ये कह लो कि एक प्रोजेक्ट को मल्टीपल पार्ट्स में बनाने के लिए अलाउ करता है, और फिर उन मल्टीपल पार्ट्स को मतलब ये कह लो आप इंडिपेंडेंटली भी चला सकते हो और उसके बाद इकट्ठा भी चला सकते हो। ये आपको इस तरह से ऑथोराइज कर देगा। तो बेसिकली ये क्या कर रहा है, देखो, their authoritative article title microservices define microservices as an approach to building a single application consisting of multiple small services that operate independently with each, uh, service running in its own process and communicating using lightweight mechanism like HTTP resource APIs. तो बेसिकली ये क्या करता है, ये अलाउ करता है कि एक मेन एप्लीकेशन को के आपने मल्टीपल छोटे-छोटे सर्विसेज बना दिए जो कि इंडिपेंडेंटली काम करती हैं। तो क्योंकि अगर एक बड़ा एप्लीकेशन चलेगा वो हैवी होगा, राइट, और अगर हम उसी सर, म-, बड़े एप्लीकेशन के छोटे-छोटे पार्ट्स करके उनको इंडिपेंडेंटली चलाएँ तो वो ज्यादा लाइट वेट होगा और ज्यादा फास्ट भी होगा और काम भी अच्छे से करके देगा। तो ऐसे में अगर आप यहाँ पर क्या करते हो, इस प्रोसेस का यूज करते हो मल्टी, सॉरी microservices का, तो ये आपको अलाउ करेगा कि ये आपको अलग-अलग सर्विसेज बनाने दे। So these services are communicate, uh, designed around specific business capabilities and can be deployed independently. तो इनको हम इंडिपेंडेंटली डिप्लॉय कर सकते हैं using full automated deployment tools. तो बेसिकली यहाँ पर हम क्या करेंगे, there is minimal centralized management of these services. बहुत ही मिनिमम लेवल पे इनको हम सेंट्रलाइज करेंगे, ठीक है, मैनेज, मैनेज करने के लिए एक साथ में, which can be written in different programming languages and use various data storage technologies. तो microservices in Java basically एक डिजाइन है, एक आर्किटेक्चर पैटर्न है जिसमें हम अपनी एप्लीकेशन को डिजाइन कर सकते हैं छोटे-छोटे small independent and loosely coupled services में, एंड उनकी फंक्शनलिटी को हम इंडिपेंडेंटली भी काम करा सकते हैं और एक साथ भी काम करवा सकते हैं। अब अगर आप लोग इसके फर्दर ऑप्शन में जाओगे ना, आपकी रेफरेंस के लिए ना क्या कर रही हूँ, ये वाला जो कोटिंग है ये बहुत अच्छा कोट है, इसको मैं आपको प्रोवाइड ही कर देती हूँ यहाँ से, ठीक है, तो ये आपको मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, देखो बेसिकली इसके की कैरेक्टरिस्टिक्स एंड प्रिंसिपल्स क्या कहते हैं। सर्विस जो है वो इंडिपेंडेंट है, जिसमें कि अलग अलग ये काम करेगा। लाइट वेट कम्युनिकेशन है, क्योंकि छोटी छोटी सर्विसेज हैं तो कम्युनिकेशन करने में इजी रहता है और ज्यादा इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती। ज्यादातर हम इसमें रेस्ट एपीआई का यूज करेंगे इन सर्विसेज को बनाने के लिए, ठीक है। और इसके अंदर हम स्केलेबिलिटी एंड रेजिलियंस भी है। बेसिकली ये आपको क्या अलाउ करती है कि आप यहाँ पर मल्टीपल सर्वर्स को एक साथ में काम करवा सको डिस्ट्रीब्यूटेड फॉर्म में। मतलब हो सकता है ना, जैसे कि एक छोटा सा एग्जांपल लो अमेज़न का। अब मान लो अमेज़न जो है इसका मेन हेड ऑफिस जो है वो सैन फ्रांसिस्को, सैन फ्रांसिस्को में, लेकिन इसका जो डेटाबेस सर्वर है वो हो सकता है न्यूयॉर्क में हो, और इसका जो फ्रंट एंड का सर्वर है वो हो सकता है किसी तीसरी सिटी में हो, ठीक है। अब तीनों सर्विसेज इंडिपेंडेंटली काम कर रही हैं अपनी अपनी लोकेशन पे, डिफरेंट स्टाइल में, डिस्ट्रीब्यूटेड फॉर्म में, ठीक है। तो ऐसे में इनको एक साथ में इंटरनेट पे कनेक्ट करवाना, डेटा को गेट कराना, रखवाना, तो ये सब पॉसिबल हो जाता है किसकी हेल्प से, microservices की हेल्प से, क्योंकि हम एक मेन सर्वर पे इन तीनों सर्विसेज को एक साथ में ज्वाइन करा देंगे। ओके, तो बेसिकली होता भी ऐसे ही है कि डेटाबेस कहीं और होता है, ठीक है, और एक्चुअल सर्वर कहीं और होता है, और जो इन सबको कंट्रोल कर रहा होता है वो तीसरा सर्वर कहीं और ही होता है। अब ये एक सिटी में भी हो सकता है, एक बिल्डिंग में भी हो सकता है, और डिफरेंट जगहों पर भी हो सकता है, तो डिपेंड करेगा कंपनी के ऊपर। तो यहाँ पर फायदा क्या होता है कि हम इसको स्केलेबल कर सकते हैं, रेजिलियंस कर सकते हैं, और ये अप्रोच क्या कहती है कि हमारे पास सर्वर्स जो हैं डिस्ट्रीब्यूटेड हो सकते हैं मल्टीपल लोकेशंस पे, और उनको एक साथ में हम इसमें काम कर सकते हैं, जिससे कि इनका लोड हैंडल किया जा सके। अब आपको पता होगा कि जो गूगल का सर्वर है, तो गूगल सर्व गूगल का जो सर्वर रूम है ना, अगर आप कभी नेट पे पिक्चर सर्च करोगे उसके डेटाबेस की, ठीक है, गूगल का डेटाबेस, तो डेटाबेस का जो उसका है ना एक वेयर हाउस ही है अलग लोकेशन पे, जहां पे उसका पूरा डेटा स्टोर्ड रहता है, और उसका सर्वर किसी दूसरी जगह पे है जहां से वो उसको ऑपरेट कर रहा है, ठीक है। तो ये रियल लाइफ में भी रहता है इस तरह से। तो यहाँ पे आप इसको यूज कर सकते हो, कॉन्टिन्यूसली आप इसका यूज कर सकते हो, कोई भी चेंज होगा वो इमीडिएटली इफेक्टिव हो जाएगा डेवऑप्स की हेल्प से। अब देखो, अगर आपको इसको फर्दर थोड़ा सा और समझना है ना, तो इसको मैं थोड़ा सा और नीचे ले जा रही हूँ। अब इसे अमेज़न ने एक्सेस किया था, ठीक है, तो ये एक्शन में बता रही हूँ। अमेज़न ने देखो क्या किया था, अमेज़न ने क्या किया था, अमेज़न एक बहुत ही मतलब वेल नोन कॉर्पोरेट जाइंट है एक तरह से आज की डेट में, जो कि बहुत बड़े लेवल पे बिजनेस कर रहा है। So Amazon is known as an internet retail giant, क्योंकि ये रिटेल में सामान बेचने में हेल्प करते हैं। But it did not start that way. In the early two thousands Amazon's retail website behave like a single monolithic application. बहुत ही सिंपल सा एक वेबसाइट था, जो कि मतलब बिल्कुल एक आम जैसे आप लोग अपनी वेबसाइट बना के इंटरनेट पे डिप्लॉय कर दो लेट सपोज, तो इस तरह से काम कर रहा था, ठीक है। लेकिन धीरे धीरे अमेज़न की पॉपुलैरिटी बढ़ती गई, बिजनेस बढ़ता गया, लोग भी ऐड होते गए, यूजर्स भी आए, रिटेलर्स भी आए अपना सामान बेचने के लिए। तो ऐसे में उसके पास प्रॉब्लम सबसे बड़ी खड़ी हो गई थी कि सब चीजें ना आपस में बहुत जम्बल्ड हो गई थी और उनको मैनेज करना मुश्किल हो रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो the tight connection connections between and within the multi tier services that comprised Amazon's monolith meant that developers had to carefully untangle dependencies. तो सारी चीजें ना एक दूसरे के ऊपर क्या हो रही थी, यहाँ पर बहुत ही ज्यादा हावी हो रही थी, जिसकी वजह से प्रॉब्लम आ रही थी। डेटाबेस से भी बता दूंगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग क्या कर रहे थे, यहाँ पे इसके अंदर बहुत ही टाइटली कपल्ड चीजें थी, जिसकी वजह से प्रॉब्लम क्या थी, चीजों में प्रॉब्लम क्रिएट हो रही थी, ट्रांजैक्शंस नहीं हो पा रही थी, मल्टीपल यूजर हैंडल नहीं हो पा रहे थे। तो इसी वजह से previously Amazon found that the monolith structure worked very well. However, the code base quickly expanded as more developers joined the team. There were too many updates and projects coming in, which had a negative impact on the software development and function. बहुत ज्यादा डेवलपर्स आ गए, बहुत ज्यादा अपडेट्स होने लग गए, जिसकी वजह से प्रॉब्लम्स बढ़ती चली गई, ठीक है। So with such obvious drops in productivity, it was necessary to look at a better way of doing things. इसीलिए उन्होंने इसको बेटर वे में करने का डिसाइड किया। So in 2001, development delays, code challenges, uh, service uh, interdependencies inhibited Amazon's ability to meet the scaling requirements of its rapidly growing customer base. तो मैं वही कहती हूँ ना, जैसे जैसे सर्विसेज बढ़ती गई, लोग बढ़ते गए, तो प्रॉब्लम बढ़ती गई, क्योंकि डेवलपर उन्होंने और उठा लिए कि चलो हमारी वेबसाइट के ऊपर डेवलपर काम करेंगे, अपडेट्स लाएंगे, जिससे हमारी वेबसाइट अच्छी चलेगी। लेकिन ऐसा हुआ नहीं, क्योंकि जितने डेवलपर ज्यादा है, जितने अपडेट ज्यादा है, उसकी वजह से उतनी डिपेंडेंसीज पे काम करना मुश्किल होता गया, क्योंकि कोड बहुत ज्यादा होता जा रहा था। अब इसी सब चीजों से बचने के लिए क्या किया अमेज़न ने, Amazon broke its monolithic applications into small independently running services specific application. उसने अपनी सारी की सारी एप्लीकेशन को छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, ठीक है। सो छोटे-छोटे सर्विसेज में डिवाइड कर दिया। And the use of microservices immediately change how the company worked. जैसे मतलब एक हम शुरू से ना एक प्रिंसिपल पढ़ते हुए आ रहे हैं बिजनेस का, कि अगर मान लो मैंने एक बिजनेस स्टार्ट किया और मैंने कुछ वर्कर्स रखे, अब हर वर्कर को सारे काम करने हैं, उसे सामान भी बनाना है, उसे सामान बेचना भी है, उसे मतलब सेल लानी भी है, अकाउंट्स में भी चढ़ानी है। अगर मान लो सारे लोग ये सारे काम करेंगे तो प्रॉब्लम क्या क्रिएट हो जाएगी भाई, कहीं ना कहीं डुप्लीकेशन आनी शुरू हो सकती है, प्रॉब्लम आनी शुरू हो सकती है। इसीलिए क्या किया गया जाता है, नॉर्मली बिजनेस में डिपार्टमेंट्स बना दिए जाते हैं, जैसे अकाउंट्स अलग बना दिया, सेल्स अलग बना दिया, पब्लिक जो पब्लिसिटी करते हैं, मार्केटिंग करते हैं, उनका अलग डिपार्टमेंट बना दिया। तो इस तरह से अलग अलग डिपार्टमेंट्स बना दिए जाते हैं और उनको अलग अलग काम करवाया जाता है ताकि लोग एफिशिएंटली अपना काम कर सके। यही सेम अप्रोच microservices भी लेता है, जिसके अंदर कहा जाता है कि हर चीज को, हर डिपार्टमेंट को अलग अलग सर्विस दे दो और बाद में उन सारी सर्विसेज को एक साथ ज्वाइन करा के काम करा लो, जो कि आपके वर्क को ज्यादा अच्छा कर देगा। ठीक है, तो ये सारा इसमें दिया हुआ है कि भाई अमेज़न ने कैसे किया, ऐसे ही इसको यूज करने वाला एक और भी है, नेटफ्लिक्स। सो नेटफ्लिक्स ने भी क्या किया था, microservices का यूज किया है। आज की डेट में पूरा का पूरा नेटफ्लिक्स का जो ऑपरेशन है वो microservices की हेल्प से चलता है। ठीक है, ऐसे ही एक और एग्जाम्पल भी है, अगर आप पढ़ना चाहो तो ये स्टोरी पूरी पढ़ सकते हो यहाँ से, काफी अच्छा एग्जाम्पल मिल जाएगा आपको। ठीक है, तो यहाँ पर ऊबर का नाम आप सबने सुना होगा, ऊबर भी microservices का यूज करता है अपनी सर्विसेज को प्रोवाइड करने के लिए। तो ये जो तीन मेन एग्जाम्पल्स है ना, ये काफी अच्छे एग्जाम्पल्स हैं। ऐसी एक और वेबसाइट है एटसे, ठीक है, इसने भी सेम आर्किटेक्चर का यूज किया है, तो ये भी माइक्रो सर्विस बेस्ड इंफ्रास्ट्रक्चर का यूज करता है अपने सर्विसेज को यूजर्स तक पहुँचाने के लिए। तो इस तरह से काफी लोग इसे यूज कर रहे हैं, काफी बड़ी बड़ी कंपनीज यूज कर रही हैं अपने काम को इजी और बेटर बनाने के लिए। तो I think microservices का एग्जाम्पल का आपको थोड़ा आइडिया तो हो ही गया होगा कि microservices एक्चुअली में करता क्या है। अब यहाँ पे हमें देखो, अगर microservices को अपने सिस्टम में क्या लगाना है, अप्लाई करना है, तो हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, छोटी छोटी सर्विसेज बनाएँगे पहले तो, और फिर उन सर्विसेज को हम एक सेंट्रल यूज सर्वर के साथ में ज्वाइन कराएँगे। तो अब हम यहाँ पर अगर अपनी इन सारी सर्विसेज को क्रिएट करना चाहते हैं तो सबसे पहला काम क्या करना है, हमें इसके आर्किटेक्चर को ध्यान में रखना है। आपको क्या करना होगा, अगर आप लोग microservices का एग्जाम्पल प्रैक्टिस करोगे, इसको प्रैक्टिस करना चाहते हो, तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक स्प्रिंग स्टार्टर प्रोजेक्ट ले लेते हैं। इसको हम रेस्ट एपीआई की हेल्प से करेंगे क्योंकि इसे करने का एक यही बढ़िया तरीका है। तो यहाँ पे आते हैं स्प्रिंग स्टार्टर प्रोजेक्ट में, मेवन का प्रोजेक्ट ले लिया, jar Java 21 Spring Boot demo. इसका जो नाम है मैं रख रही हूँ यूजर माइक्रो सर्विस, ठीक है, तो नाम कुछ भी रख सकते हो, तो मैंने रखा यूजर माइक्रो सर्विस। इसके बाद यहाँ पे पैकेज का जो इंफॉर्मेशन है इसे हम ले लेते हैं com dot user micro services.
ठीक है, सबसे पहली चीज तो आप यहाँ पर इसे लगाओ, नेक्स्ट करोगे। यहाँ पे मैं डिपेंडेंसीज ले रही हूँ, एक तो मैं लॉम्बॉक ले लेती हूँ, यहाँ पे हम MySQL का भी यूज करेंगे तो MySQL को भी ले लेते हैं। इसके अलावा मुझे यहाँ पे डेव टूल्स भी चाहिए। मैं यहाँ पे डेटाबेस का यूज कर रही हूँ तो मैं स्प्रिंग डाटा जेपीए का भी यूज करूंगी। और यहाँ पे अभी हम वेब पे चले नहीं जाते, बाद में जरूरत होगी तो इसको लगा लेंगे, तो अभी वेब को छोड़ देते हैं। तो इन चारों डिपेंडेंसीज को ले रहे हैं, dev tools, Lombok, JPA and MySQL driver. इससे फिनिश कर देते हैं। तो हमारे पास एक यूजर माइक्रो सर्विस का प्रोजेक्ट बनकर आ जाए। तो अभी इसको दो मिनट देते हैं, क्रिएट होने में ले रहा time. Okay, so let it complete first. अब देखो, जो आप लोग यूजर माइक्रो सर्विस को क्रिएट कर रहे हो, आप लोगों को इसके अंदर पैकेजेस बनाने होंगे। एक तो अभी हमने बनाया ही है com dot user micro services. इसी तरह आपको यहाँ पर इसी के अंदर कुछ और पैकेजेस भी बनाने हैं। तो जो जो पैकेजेस आपको बनाने हैं वो कौन-कौन से बनाने हैं यहाँ से देख लेते हैं। तो यूजर माइक्रो सर्विस में मैं यहाँ पर एक तो सर्विसेज का बनाऊंगी ऑप्शन, ठीक है, एक हम यहाँ पे सर्विसेज का बनाएंगे जिसके अंदर हमारा नॉर्मल जो अभी हमने बनाया है प्रोजेक्ट उसमें ये बाय डिफॉल्ट ही आ जाएगा। इसी सर्विसेज के अंदर, मतलब ये वाला ही स्ट्रक्चर लेना, इसी के अंदर हम कुछ सब सर्विसेज बनाएंगे। तो क्या-क्या सर्विसेज बनानी है एक बार चेकआउट करते हैं। तो यहाँ पे एक बनेगी डॉट सर्विसेज, ठीक है, सर्विसेज के अंदर सॉरी my mistake config. ऐसे ही थर्ड नंबर पे आपको बनाना है कंट्रोलर, फोर्थ नंबर पे आपको बनाना है एंटिटीज, फिफ्थ नंबर पे आप लोगों को बनाना है एक्सेप्शन, और सिक्स्थ नंबर पे आप लोगों को बनाना है इसके अंदर एक और ऑप्शन, एक्सेप्शन का तो आएगा ही, इसके अंदर हम लोग एक्सटर्नल सर्विसेज को ऐड करेंगे। चलिए पहले से बना लेंगे, लेकिन इसके अंदर डिफाइन बाद में करेंगे, स्टेप बाय स्टेप करेंगे। तो एक्सटर्नल डॉट सर्विसेज करेंगे, क्योंकि एक्सटर्नल सर्विस का मतलब हो गया दूसरी सर्विस से जब हम इसको जोड़ेंगे। ऐसे ही यहाँ पर हम एक बनाएंगे I M P L, eight number पे, एट नंबर पे हम यहाँ पे बना लेंगे पेलोड। नाइन नंबर पे, ये मैं इसका स्ट्रक्चर आपको बता रही हूँ इसलिए ताकि आप इस पे काम कर सको, रिपोजिटरीज, ठीक है। और टेन नंबर पे एक आपका और बनेगा डॉट करके, यहाँ पर सर्विसेज था तो इसमें आप लिखेंगे सर्विस। जो ये I am P L है ना, ये एक्चुअली में आपका जो बनना था वो सर्विस में बनना था, service dot I M P L, okay. तो ये टेन पैकेजेस हैं, इन टेन पैकेजेस के अंदर हमें काम कराना है। तो let's see कि इसके अंदर हमारी वैल्यूज कैसे मैनेज हो, ठीक है। तो एक एक करके हम इनको बनाएंगे जैसे जैसे इनकी जरूरत पड़ेगी, और फिर इसको हम क्या करने वाले हैं, अपने प्रोजेक्ट में ऐड करने वाले हैं। बट बिफोर गोइंग फॉरवर्ड हम एक काम कर लेते हैं।